दोस्तों नमस्कार। My name is D L Kushwaha. आज मैं आपको बताऊंगा खेतीबाड़ी की बातें। खेतीबाड़ी की बातों में जैसा आप देख रहे हैं, ये टोमाटो है, हाइब्रिड क्वालिटी का टमाटर लगाया है हमने। और ये अभी हमने पौध रखा था एक डेढ़ महीने पहले, पौधा प्लांट किया था, ट्रांसप्लांट किया था और इसको एक महीना हो गया है। एक महीने का ये आ, पेड़ हो गया है। आप देख रहे हैं एक महीने में इस पर फूल भी आना शुरू हो गया है इनमें। देखिए दोस्तों, जब ये स्टार्ट होंगे, इनमें टमाटर लगेंगे, तब भी मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो। ये आपके अप्रैल लास्ट तक स्टार्ट हो जाएंगे गर्मियों में, बहुत ही अच्छा टमाटर निकलता है। और ये देखिए दोस्तों किस तरह से प्लांटिंग की जाती है टमाटो की। ये जो टमाटो की नर्सरी है, that is called nursery, hybrid seed है, ये बहुत ही अच्छा सीड है। और ये अभी नर्सरी हम खेतों में ट्रांसप्लांट करेंगे इसको, जैसे ये बड़ी हो जाएगी, कुछ बड़ी हो भी गई है वो भी दिखा देता हूँ, उसको हम कंटिन्यू ट्रांसप्लांट करते जा रहे हैं। ये कैलीफ्लावर की पौध है और ये टोमाटो, इसको आज शाम को भी हमने ट्रांसप्लांट करना है खेतों में। और ये जो टमाटर इसका निकलेगा, टमाटर निकलेगा, ये आपका मई और जून में चलेगा, जब उस समय गर्मियाँ होती हैं। हाँ दोस्तों, और वो टमाटर इतना बेस्ट क्वालिटी का होगा कि आपको धूप में भी उसको अगर टमाटर को रख सकते हैं तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जैसा आप देख रहे हैं ये नर्सरी इस तरह से हमने काफ़ी मेहनत करनी होती है दोस्तों इसमें, लेकिन हाँ ये है कि अगर आप मेहनत करते हैं तो अच्छा रिजल्ट आता है और अच्छे पैसे देने के चांसेस होते हैं। इट डिपेंड ऑन सिचुएशन के उस समय मार्केट की रेट क्या रहती है क्या नहीं रहती है। ये देखिए, ये नर्सरी को बहुत बेहतरीन तरीके से हम लोगों ने तैयार किया है। और ये आगे मैं दिखाऊंगा, बहुत सारी खीरे की फसल है, उधर मिर्ची की फसल लगा रखी है। गर्मियों में टोमाटो स्टार्ट हो जाएगा। और जो धनिया बोलते हैं जिसको धनी होती है, वो भी हमने लगा रखा है। बहुत सारी फसलें लगा रखी हैं डिफरेंट डिफरेंट तरह की। बहुत अच्छा लगता है दोस्तों। ये देख रहे हैं जो खीरे की, इसमें खीरे के पौधे हैं ये। और जो ये देख रहे हैं ये एकदम ऑर्गेनिक, जिसको धनिया बोलते हैं, आप सब्जियों में डालते हैं, सब्जी बहुत अच्छी बनती है इसकी। ये पूरा खेत देख रहे हैं, यहाँ से वहाँ तक जो दिखाई दे रहे हैं, इनमें हम लोग नर्सरी करेंगे बहुत बड़े पैमाने पर। और एक चीज़ और दिखाता हूँ दोस्तों, ये आप देखिए आपके पड़ोस में जो हम खाते हैं, what is this, guess this, इसको बोलते हैं गेहूँ। गेहूँ की फसल बहुत ज़बरदस्त तरीके से खेती होती है हमारे यहाँ पे। ये गेहूँ देख रहे हैं जिसको हम और आप खाते हैं, और बहुत बढ़िया तरीके से इस भी, ये भी एक महीने डेढ़ महीने के बाद कटाई स्टार्ट हो जाएगी इसकी।
हाँ तो दोस्तों मैं आपको दिखाता रहूँगा तरह तरह की फल सब्जियों के बारे में और तरह तरह की नॉलेज देता रहूँगा खेती बाड़ी से रिलेटेड और बहुत सारी चीज़ों की। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट एंड अपडेट वीडियो आपको मिलती रहे इससे रिलेटेड। मैं देखिए अभी इसके साथ में अभी मैं मिर्ची दिखाने जा रहा हूँ आपको। ये जो प्लांट है हमारे मिर्ची का प्लांट लगा हुआ है पूरा, ये आप इधर देख सकते हैं। ये मिर्ची है, ग्रीन वाली मिर्ची जो चिली बोलते हैं, ये छोटी वाली मिर्ची होती है। ये दिखाई दे रहा होगा आपको। ये देखिए, ये मिर्ची है, मिर्ची का पौधा है। ये बहुत सारी फ़सल लगी हुई है इधर हमारी तरफ़। कुछ हमारे खेत हैं, कुछ हमारे नेबर हैं। और ये देखिए कैलीफ्लावर, और आप देख रहे हैं ये मोटी मिर्ची, बहुत ज़बरदस्त तरीके से मोटी मिर्ची की मैंने वीडियो ऑलरेडी पहले एक बार अपलोड कर रखी है। आप देख सकते हैं ये मोटी मिर्ची किस तरह से अचार में इसका यूज़ किया जाता है। ये देखिए ये मिर्ची है, बहुत ही अच्छी मिर्ची है, बहुत ही लाजवाब बनती है। सो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, और मैं दिखाऊंगा अभी टमाटो की रोपाई किस तरह से की जाती है। अभी मैं दूसरी वीडियो में दिखाऊंगा आपको। Thank.